नमस्कार दोस्तों मैं प्रभादवालिया, कम्प्यूटर भी प्रभादवालिया की ओनलाइन क्लासेज में आप सभी का हार दिख स्वागत और अभिननन करता हूँ दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार से सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना ना गुलें और अपने क्लासेज रेगुलर चल रही है, इसका नोटिफिकेशन अगर आपको प्राप्ट करना है तो बैल आइकन को प्रेस करें साथियों हम एक सीरीज लेकर चल रहे थे दोस्तों, जिसमें हम लोग अभी बात कर चुके थे इंपूर डिवाइसेज और आउट उपूर डिवाइसेज की, उसी के अंदर हम तीसरे नमबर पे जो पोर्शन लेके चल रहे हैं जिससे हम कह रहे हैं, प्रोसेस यूनिट उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों, वास्ता में देखा जाए, तो CPU जो होता है, उसे ही हम प्रोसेस यूनिट के नाम से जानते हैं CPU का मतलब होता है, सेंटरल प्रोसेसिंग यूनिट दोस्तों, अगर हम बात करें, CPU या प्रोसेस यूनिट की, तो CPU का पूरा नाम होता है, सेंटरल और अगला word जुड़ जाता है इसके आगे processing और हम कहते हैं आगे EKI यानि unit के इंदरी ये प्रशादन unit अगर हम बात करें CPU की तो एक डबा होता है और वास्तम में computer के अंदर जितनी भी process होती है उन सभी को करने का कारिय या जुम्यवारी जो होती है इस process unit यानि CPU की ही होती है अब हम अगर बात करें वास्तम में अगर आप किसी भी computer का सबसे important part देखो तो CPU होता है जितना sound यान जि CPU होगा उतनी ही computer की performance better होगी और साथ में में बात कर रहा हूँ CPU के अंदर ऐसा क्या लगा होता है जिसकी वज़े से उसकी performance उसके कारी करने की शमता अच्छी होती है या हम कहीं बढ़िया होती है दोस्तो हम CPU के बारे में general सी बात करने से पहले ये बता दूँ कि computer में जितने इस सारा का सारा काम इस CPU का ही होता है दोस्तो एक छोटी सी बात में बता कर सुरू करता हूँ अगर हम CPU की बात करें तो हमारे CPU के अंदर लगा होता है micro processor दोस्तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं प्रशन भी बन जाता है और साथ की साथ हम समझ लेंगे पहला प पहले micro processor किसने बनाया और कब बना इन दोनों बातों का जबाब मैं आप लोगों को देने की कोशिस कर रहा हूँ दोस्तो micro processor जो होता है आपका एक silicone की चिप होता है सिलिकोन की बात करें तो ऐसे कह सकते हैं माइक्रो प्रोसेसर आपका अर्ध चालक का बना होता है अब हमने ये बात की थी अर्ध चालक की जो भी चीज बनी होगी वो ऐसता ही होगी डेटेल में अपन इस चीज को देखेंगे सिलिकोन का बना होता है इस CPU के अंदर जो सबसे महत्वपुन भाग होता है उसे ही माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं माइक्रो प्रोसेसर की वजए से आज कर जिस कम्प्यूटर का हम इस्तमाल कर रहे हैं उन्हें हम दोस्तों कहते हैं माइक्रो कम्प्यूटर दोस्तों अगर बात करें माइक्रो प्रोसेसर की तो ये काफी सक्ति साली होता है और सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर उन्नीस सो इकेतर में याद रखने वाली बात है दोस्तों इस नाम से इस microprocessor को बनाया था यानि CPU के अंदर एक circuit board लगा होता है जिसे हम motherboard कहते हैं उस motherboard के अंदर दोस्तों ये microprocessor लगा होता है जिसे हम कहते हैं Intel 4004 दोस्तों अगर बात करें सबसे पहला जो microprocessor आधारित computer था उसका नाम क्या था तो उसका नाम है LTR यानि LTR एक ऐसा computer है जो microprocessor आधारित सबसे पहला computer कहा जा सकता है दोस्तों अगर हम बात करें Intel 4004 की तो ये 4 bit का processor था यानि एक बार में ये जो processor है आपका 4 bit सुचनाओं को process कर सकता था अगर हम इस 4 bit process का मतलब समझे देखो इस processor का एक cycle था जो एक बार में 4 bit ले जा सकता था कितनी bit ले जा सकता था 4 अगर 8 bit हमें process करना होता तो 4-4 के 2 चकर इसे लगाने पढ़ते समझने वाली बात फिर करते हैं Intel ने इसके बाद में 1912 में ही कई जगे 73 भी दे रखा है डेट जादा contradiction का विशे नहीं होता है computer में क्योंकि अलग-लग standard पे इनको अलग-लग तरीके से explain किया रहता है तो 1912 में ही Intel ने एक और microprocessor बनाया था जिसे कहा गया Intel 8008 जिसे कहा गया Intel 8008 ये 4 bit का था पर ये कितने bit का था 8 bit का अब अगर हम बात करें general सा प्रशन बनाना चाहें कि microprocessor में जितनी जादा bit होगी जितनी अधिक bit होगी प्रोसेस करने की गती उतनी ही तेज होगी यानि कहने का मतलब ये 1912 में Intel ने बनाया था जिसे हम कहते हैं 8008 जो 8 bit का था और 1971 में जो 4 bit का बनाया गया था वो कितने प्रोसेसर था वो इससे थोड़ा सा क्या था धीमा था जनरल सा प्रशन और बनाते हैं क्या आप किसी और माइक्रो प्रोसेसर का नाम जानते हैं क्या कई बार इसका सवाल आ जाता है यानि अब लोग ऐसे कह रहे हैं जैसे मैं जनरल एक्जामपल देता हूँ अभी लोग डाउन है इस करोना महामारे की वज़े से तो विद्ध्य कर रहा हूँ इस आई का मतलब तो इंटेल है क्योंकि इस समय दुनिया में सबसे ज़्यादा माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली जो कंपनी है उसका नाम क्या है इंटेल और इसी ने ही सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था एक और नाम लिख रहा हूँ जिसका सवाल क प्रथम सवदेशी, माइक्रो प्रोसेसर, प्रथम भारती माइक्रो प्रोसेसर की बात करें तो सकती है, चली उपर चल कर बात करते हैं, आपने देखा होगा पहले एक कम्प्यूटर होता है P4, नाम सुना होगा, P का मतलब होता है यहाँ पर Pentium, यानि हम पहले जो माइक्रो प था P4, उससे पहले P3 भी चला था, फिर अगले का नाम आ गया Dual Core, उसके बाद आ गया Core 2 Dual, ऐसे नाम लिखा हुआ आ गया, फिर I3 आ गया, फिर I5 आ गया, I7 आ गया, I9 आ गया, यह अलग-लग माइक्रो प्रोसेसर है, दोस्तों अगर हम बात करें, इस समय हम जो स्टेंडर् यूज कर रहे हमारे देश में, वो माइक्रो प्रोसेसर का I9 है, यानि अगर मैं इतनी बातों से आपको कुछ बात समझाओ, तो दुनिया का सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर, इंटेल द्वारा बनाया गया था, इसका नाम था, इंटेल 4000 था, इस समय तब जो हम नया प्रो आपके 128 बिट के भी होते हैं, इसमें इनकी अलग-लग जनरेशन का उप्योग किया जाता है, दोस्तों हम माइक्रो प्रोसेसर की बात करें, तो दो नाम और इनके साथ हपन यूज करते हैं, एक का नाम है CISC और दूसरे का नाम है RISC, दोस्तों अभी हम लोग केवल Computer Basic पढ कर रहे हैं, लेकिन अगर हम पढ़ रहे होते, Advanced Architecture of Computer, तो वहाँ पर इनका structure भी बनता है, 8084 या 800, ये माइक्रो प्रोसेसर का एक सरकीट जो आपस में जुड़ता था, उनका एक group भी था, जिसको भी हम समय अनुसार discuss करेंगे, एक बार इन सभी का full form देख लेते हैं, जिसका क instruction set computing, ये इसका full form होता है, कई बार पूछ लिया जाता है, RISC का मतलब होता है, reduced instruction set computing, ये हम माइक्रो प्रोसेसर के बारे में बात कर रहे हैं, यानि CPU के अंदर जो चीज लगी होती है, उसमें सबसे महत्वपून योगदान होता है, इसी माइक्रो प्रोसेसर का, चली, थोड़ी सी और बात करते हैं, वास्तम में माइक्रो प्रोसेसर जिस जगे पे लगा होता है, उस जगे को कहा जाता है, mother board, याद रखने वाली बात आपको mother board ही कहा जाता है, अगर मैं कहूं, computer में संचार के लिए, communication के लिए, computer के अंदर जो उपकरन है, उनके साथ संचार के लिए mother board का ही उप्योप किया जाता है, इसे एक प्रकार का हम कहें system board कहते है, mother board एक प्रकार का, आपका system board, या हम कहें circuit board होता है, जिसमें बहुत सा क्या लगे होते हैं Letroni Kampo Netует L substation. इस mother board के अंदर Bo बोहुत सारे electronically component जुडए होते हैं जो इस वास्तम में CPU के अंदर लगा होता है और दोस्कों CPU का जो बहार हम लोगोंको डबा BUT दिखा brutally देता है वह उसे cover करने लगा होता है आप किसी misteri की दुकान पर जाना जो computer ठीक करता हूं, computer ठीक करने वाले को mystery नहीं कहते हैं, hardware engineer कहते हैं, क्योंकि बुरा मान जाता है, एक चोटी सी बात बताता हूं, देखो बच्चों के आदत होती है, किसी का पीछा करने की, जब हम कक्षिया 10 में पढ़ते हैं, जब तब तो गाउं के एक school में थे, 10 के बाद हम ल कोड़ी देर में आप समझ जाएंगे, मैंने 11th bio मतलब मैंने लिया science, लेने का कारण कोई दूसरा था, किसी के पीछे जाकर science ले लिया, भई मैं 15-20 दिन तो science math में बैठा रहा, 15-20 दिन मैं science bio में बैठा रहा, लगबग ऐसे करके मैंने दिन निकालता गया, लगबग 3-4 मे निकल गए, तो उससे मुलाकात ही नहीं हो पाई, मैं उसे science math में ढूंडाया, मैं उसे science bio में ढूंडाया, अब एक दिन बसने मुलाकात हो गए, क्योंकि बस से जाना आना करते थे, मैंने पूसा भी तू क्या subject ले रखा है, तो बोली मैंने science ले रखा है, तो मैंने का मैं science क भी अलग-लग प्रकार के होते हैं, तो अगली निक्या लेखा था, होम science तो भाई ने तो वही science छोड़ दिया, मतलब अगर होम भी science होता है, यानि होम science भी होता है, इस bio और math के लावा, तो हम भी भाई साब लेंगे इस बाह, क्या लेंगे, computer science, यानि उस दिन मैंने लगब और शे महिने बाद biology छोड़कर commerce में admission ले लिया, और commerce में भी मैंने computer science ले लिया, अब कोई मुझे से पूस्ता subject बताओ गुरुजी भाई साब, तो हमने कहा कि subject हमारे पास science है, science कोन से वाली computer science, तो दोस्तो वास्तम में हम जो चीज पढ़ रहे हैं, वो computer science है, चलिए अपने topic से बढ़केंगे नहीं, वापस वहीं आ जाते हैं, वरना तो लोग कहेंगे online पर भी बात चालू कर दी भाईने, motherboard संचार और communication के लिए यूज किया जाता है, इसे system board कहते हैं, मतलब technically electronic component इसके साथ जुड़े होते हैं, ये home science वाली बात को उड़ा दो, चलिए, motherboard की अगर ब की, और उस CPU के अंदर सबसे पहले, यानि वास्तम में अगर मुझे कोई कहेना की CPU, तो मैं CPU को भूल कर केवल एक सब्द का इस्तमाल करता हूं, वो सब्द है, micro processor, वास्तम में उस CPU के अंदर micro processor ही तो होता है, अब उस motherboard के अंदर और क्या चीज़े होती हैं, हम बात करते हैं, दोस्तो हम CPU के बारे में पढ़ रहे हैं, सिस्टम रेट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसके अंदर जो motherboard है, उस motherboard के अंदर भी बहुत सारी चीज़े जुड़ी होती हैं, अच्छे, अगर मैं कहूं कि मुझे computer से कुछ उपकरन जोडने है, कुछ उपकरन जोडने का मुझे computer से peripheral सब्द है, याद रखना है, जिसे हम कहते है, peripheral उपकरन, device, ऐसे सभी उपकरन जो computer system से जोड़े जाते हैं, उन सभी उपकरनों को हम peripheral कहते हैं, peripheral का मतलग होता है, बहार की और से जूडने वाले, वालई कर देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, जूडने वाले device, याउपकरन, क्या हम उस CPU से बहार की और से monitor को जोड़ते हैं, क्या, हाँ, क्या हम उससे बहार की ओर से माउस को जोड़ते हैं क्या कहने का मतलब जो चीज बहार की ओर से जुड़ रही है उस हर चीज को peripheral कहते है CPU के अंदर processor लगा होता है RAM लगी होती है hard disk लगी होती है क्या वो आपके peripheral component है क्या नहीं वो आपके peripheral component नहीं है चलिए दोस्तों अब बात करते है peripheral उपकरन जोड़ दिया तो motherboard के अंदर एक चीज बनी होती है जिसे हम कहते है slots motherboard के अंदर जो उपकरन जोड़ते है वो जोड़ते हैं दोस्तों slot पर अच्छा slot के बाद एक ओर सब्द आता है card जिसे हम बोलते है card एक तीसरा नाम आता है port क्या नाम आता है port port अच्छा बात है यह motherboard यानि CPU के साथ जोड़ी चीजे है slot का मतलब है motherboard के connection बिन्दू यानि technically motherboard के अंदर जितने भी उपकरन जोड़ते हैं उन्हें जोड़ने के लिए हम इस्तमाल में लेते हैं slot slot होता है motherboard के connection बिन्दू साथियो card होता है पहले मैं उधारन दे देता हूँ फिर दिमाग में बात आ जाएगी card में एक नाम सुनो sound card चलिए थोड़ा कम सुना होगा तो जो game बगेरा खेलते हैं काम लिख देता हूँ दोस्तो आज कल तो हम लोग smart LED का ही उप्योग करते हैं smart LED का मतलब क्या हुआ उस LED के अंदर आप wifi कनेक कर सकते हो android आता एक प्रकार का जो smart LED है वो android tv होता है जिसके अंदर आप चाहो तो wifi चाहो तो blue तो सारे उपकर्ण उससे जोड सकते हो तो पहले जब tv चलाना चाहते थे तो tv टूनर कार्ड का इस्तमाल करते थे यानि मैं कहूं कार्ड क्या होते हैं तो आपका अगर computer सही से काम कर रहा है कोई दिक्कत नहीं उससे कोई अतिरिक्त कार्य करवाना है तो हम एक हार्डवेर जोड दे थे उससे हम कहते थे कार्ड ये जो कार्ड थे motherboard के किसके अंदर लगते हैं slot के अंदर लगते हैं और मैं कहूं क्या होता है ये अतिरिक्त हार्डवेर होता है अतिरिक्त क्या होता है हार्डवेर होता है जो आपके computer की क्या बढ़ा देता है शंता को बढ़ा देता है अब देखो port की बात कर रहे थे वास्तम में आपके motherboard पर जो card बना होता है चाहे sound card हो चाहे graphic card हो चाहे वो आपका tv tuner card हो उसके अंदर बहार की और जो छेद दिखते है उन्हें हम कहते है port यानि मैं simple सी भासा में कहूं peripheral peripheral क्या होता है अभी हमने बात कर ली और कहा peripheral उपकरणों को क्या करने का जोडने का स्थान peripheral उपकरणों को जोडने का स्थान जो होता है वो आपका कहलाता है port दोस्तों कई प्रकार के port का हम लोग इस्तमाल करते हैं कौन-कौन से port है उनके बारे में भी हम अभी देख लेते हैं ये कहां पर दिखाई देंगे आप जब CPU देखोगे तो पीछे की ओर खुब सारी जगे दिखती है जिस पर हम उपकरणों को जोड़ते हैं चलिए उनी को हम कहते हैं पैरिफैल उपकरणों को जोड़ने का स्तान यानी port दोस्तों हम बात कर रहे हैं port की और port के अंदर हम लोग सबसे पहला पढ़ेंगे जो आपको जल्दी से समझा जाएगा जिसका नाम है USB दोस्तों देखो आपको simple बात बताता हूँ जो हम ये subject पढ़ रही है ये international है एक प्रकार का कैसे international है कि आप port चाहे पाकिस्तान में पढ़ने जाना तो USB तो USB काई काम करेगा अब laptop खृदर इंडिया में I3 काम में आ रहा है तो पाकिस्तान में I3 का नाम कोई दूसरा थोड़ी हो जाता है यानि कहने का मतलब ये universal चीजे हैं जो किसी प्रकार का exam हो उसमें काम आता है library science की vacancy है या हम कहे hostel garden या gram seo की vacancy है जिसमें भी आपको computer subject की त्यारी करनी हूँ आप इन चीजों को पढ़ सकते हैं दोस्तों मैं आपको वापस बताता हूँ जितना अनभो मैंने पढ़कर सीखा है पिछले 18 साल में राजस्तान में वो मैं आपके साथ जोड़ रहा हूँ दोस्तों अभी हम जो topic स्टार्ट किये है CPU यानि process unit उसी के अंदरगत हम ये इतनी सारी बाते कर रहे है क्या लिखा है port पोर्ट में सबसे पहला क्या है USB अगर किसी ने पिछली बार के पतवार का पेपर हल किया हो या देखा हो तो बड़ा simple सा कॉशन पूछा था USB का पूरा नाम क्या होता है USB का पूरा नाम क्या होता है U को बोलते है Universal S को बोलते है Serial और B को बोलते है Bus तो USB का पुरा नाम क्या हो गया Universal Serial Bus दोस्तों अगर हम कहें वर्तमान में सबसे परचलित पोर्ट कौन सा है तो ये आपका सबसे परचलित पोर्ट है इसके लिए अगर हम कहें इसके अलग-लग वर्जन का हम लोग यूज करते हैं USB 1.0, USB 2.0 और USB 3.0 ये इसके अलग-लग वर्जन है आप देखोगे पहले हमारे लेप्टोप में दो एक साइट पोर्ट आते थे USB वाले एक अलग आता था आजकल जनली दो पोर्ट ही अपने इस्तमाल में लेते हैं कान होता है पहले हम USB 1.0 या 2.0 का इस्तमाल करते थे आजकल जादतर 3.0 का इस्तमाल करते इसकी जो ट्रांसफर स्पीर होती है वो और पोर्ट के मुकाबले काफी जादा तेज होती है आजकल आप जो पेंडराइव खरीद के लाते हैं आप देखोगे उस पेंडराइव पर भी लिखा होता है USB 3.0 डेटा ट्रेवलर ऐसे कुछ दिया हुआ रहता है चली कोई बात निए इसके बाद नमबर दूसरे पर बात करूँ तो एक पोर्ट होता है जिसे हम कहते हैं सीरियल पोर्ट कोई सा होता है सीरियल पोर्ट चली नमबर तीसरा मैं यहाँ पर साथ में लिख देता हूँ एक होता है जिसे कहते हैं पैरलल पोर्ट दोस्तो इनी का प्रशन बनता है समझने की कोसिस करना पहले जब हम कीबोर्ड और माउस को जोड़ना चाहते थे सीप्यू से तो या तो सीरियल पोर्ट का उप्यूग करते थे या कौन सा पैरलल पोर्ट का उप्यूग करते थे सीरियल पैरलल क्या है हम बात करते हैं या यूएस्बी क्या है हम बात करते जितने भी लगबग component इस समय computer से जुड़ रहे हैं वो सभी के सभी आप किसके माद्यम से जोड़े USB पहले हम इस्तमाल में ले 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 थे serial जो goal pin वाला आता था serial port की बात करें तो देखो यहाँ पर एक A है इधर एक B है इधर से मैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 भी data भेज रहाँ उधर भी 8 bit data पहुँचेगा यानि 8 line ने 8 bit के बराबर है लेकिन एक बार में केवल कितनी bit जाएगी एक यह serial में होता है जैसे हमने पढ़ा छोटी classes में science में एक होता है स्रेणी करम दुसरा होता है समानत करम स्रेणी करम में क्या होता था समानत करम यानि parallel उसमें क्या होता था एक साथ चलते हैं तो इसमें तो एक बार में केवल कितना data जाता है एक बार में केवल एक bit सुचना जाती है इसमें लगभग 9 pin का उपियोग किया जाता यानि अगर कुछे कि serial port कितने pin का होता है तो आप बताओगे 9 pin का और इसका उपियोग हम जादा दूरी पर अगर data भेजना हो तो उपियोग करते हैं इदर आते हैं parallel में इदर मैं लिखा A इदर लिखा मैंने B इदर से सुचना भेज रहा हूं 4 bit तो इदर से भी कितने bit जाएगी 4 इदर भी कितनी पहुंच जाएगी 4 इदर से मैं 8 भेज रहा हूं तो इदर से भी कितनी जाएगी देखो 8 उदर भी कितनी पहुंच जाएगी देखो 8 तो देखो ये standard है parallel एक बार में कितनी सुचना भेज देता है 8 bit सुचना भेज देता है साथ की साथ ये क्या काम आता है कम दूरी पर अगर डेटा आपको भीजना हो तो हम इसका इस्तमाल करते हैं साथ की साथ अगर हम एक और बात करें इसमें लगबग 25 पिन होती है इसमें कितनी पिन होती थी 9 पिन का इस्तमाल करते थी इसमें लगबक इतने पिन का यूज़ किया जाता है 25 का नमबर 4 पर नाम थोड़ा सा अजीब लगेगा लेकिन प्रेशन आता है M-I-D-I क्या नाम लिखा है दोस्तों मैंने मिडी क्या होता है पूरा नाम मिडी का M का मतलब हो गया म्यूजीकल I का मतलब हो गया इंस्ट्रूमेंट कहा जा रहा भई D का मतलब हो गया डिजीटल I का मतलब हो गया इंटरफेस जो मैं बात कर रहा हूँ अगर आपको समझ आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं येस और नो लिख कर बताएं दोस्तों वापस मैं बार बार आप लोगों को एक बात बताता हूँ क्लास जब ओफलाइन चलती है तो हम बच्चों को ये बोल देते हैं हाँ समझाई बात उनका जबाब हाँ या नामे आ जाता है यहाँ पर हम बात करेंगे मिडी की तो मिडी क्या है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफे चली मैं बात कर लेता हूँ ताकि आपको बोरिंग ना लगे क्लास आपका कभी किसी जागरण में जाने का काम पढ़ा हो अब तो आजकल के बच्चे जागरण में कहा जाते हैं ढ़न watch आप अगर अगर टीवी में देखते हूं इसमें वो थेच करता है पताने कौन-कौन सी आवाज निकल ब हार 2025 में तो ठक जाता था पसीना पसीन हो जाता था जब जाके कोई music या गाना चलता था तो वैसी ही बात मैं यहां पर कर रहा हूं आजकल वो harmonium वल्ला फड़ा खतम हो गया electronic या musical उपकरण आ गए तो जैसे मिडी का नाम है वो मैं यहां पर जोड़ता हूं क्या करने के लिए संग संगीत उपकरण अगर हम जोड़ना चाहते हैं तब हम किसका उप्यूग करेंगे मिडी का संगीत उपकरण में क्या क्या आता है अगर मैं कहूं electronic electronic keyboard हो गया या piano हो गया इन सभी को जोड़ने के लिए हम किसका इस्तमाल करते हैं मिडी का मिडी का पुरा नाम होता है musical instrument digital interface number 5 पर port में सबसे important ये है इस समय इसका उप्योग भी ज़्यादा किया जाने लगा है इसे बोलते है hdmi h का मतलब होता है यहाँ पर high d का मतलब होता है definition m का मतलब होता है multi media और i का मतलब होता है interface यानि sdmi high definition multimedia interface आसकल जितने भी हम कहते है audio या हम कहें video जो उपकरण है उन्हें हम जोड़ना चाहते हैं तो साथ की साथ में आप लोगों को बता दूं कि आसकल जो हमारा smart tv है या हम कहें प्रोजेक्टर है इन सभी को भी हम अगर जोड़ना चाहते हैं तो sdmi port का हम लोग उपयोग करते हैं दोस्तों process root के अंदर हम बात कर रहे थे port की और port के बाद हम आगे बढ़ते हैं जो CPU होता है उसके साथ में एक और component जुड़ा होता है वास्ता में उसके बिना हम इस CPU की कलपना नहीं कर सकते हैं मतलब यह हुआ कि अगर आप CPU का इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको एक और नाम का पता होना चाहिए जिसे हम कहते हैं SMPS यानि अब जब light म हम तार लगाते हैं और वो तार CPU के साथ जुड़ता है तो एक डबा बहार काम आता है जिसके साथ में फैन यानि पंखा भी जुड़ा होता है उसे बोलते हम लोग SMPS यानि इसका पूरा नाम होता है सिंपल सोरी स्विच्ड मोड पावर सप्ला है चलिए बात करते हैं SMPS की क्या SMPS हमारे CPU के लिए कंप्यूटर के लिए कंपलसरी या अनिवार ये है क्या बिलकूल है दोस्तों बिना SMPS के आपका कंप्यूटर चलेगा ही नहीं क्योंकि ये हमारे SMPS को सोरी कंप्यूटर को पावर सप्लाई करता है बिजली सप्लाई देता है साथ की साथ हम कहीं क्या काम करेगा बोलू ये करेगा पावर सप्लाई पावर सप्लाई को बोलते हैं बिजली आपपूर्टी करता है और अगर हम इसके बारे में बात कें तो प्लस माइनस पांच वोट पर लगबगी काम करता है इससे ज़्यादा के भी हम लोग साथ बारा के भी उप्योग में ले गए अब जो जर्णल बात इसकी है वो ये सुनो आप लोग मुबाइल चार्ज करते हैं जी करते हैं गुरुजी लेप्टोप चार्ज करते हैं करते हैं मुबाइल चार्ज के लिए एक बाहर अडप्टर लगा होता है एक पिंटो साथ में हम aid करते हैं एक adapter लगा होता है क्या हम बिना adapter के mobile charge कर सकते हैं क्या ना गुरूजी नहीं कर सकते हैं मैं कहरा हूं कर सकते हैं भई एक बार चार्ज भर जीवन भर आपको charge करने की आउ सकता ही नहीं पड़ेगी मतलब यह हुआ कि बिना adapter आपका mobile charge नहीं होगा अगर आपने दो नाम सुने हो एक होता है AC और दूसरा होता है DC प्रत्यावरती धारा दिश्ट धारा अल्टेनेटिव करंट डैलेक करंट दोस्तो जो तार के अंदर करंट आता है वो AC होता है और जो electronic component को करंट चाहिए विजली चाहिए सप्लाई चाहिए वो कौनसी होती है DC होती है तो दोस्तो सबसे ज़्यादा और कहने वाली बात जिस पर आपने ध्यान दे दिया हो तो ये प्रशन पहले पूछा जाने वाला था full form जो पुराना mode हो गया अब जो प्रशन SMPS का बन सकता है वो ये बनेगा कि SMPS कौनसी धारा को कौनसी धारा में बदलता है यानि ये AC को किस में बदल देता है DC में alternative current को direct current में बदलता है और electronic current जो हम इस्तमाल में लेते हैं वो सभी के सभी किस पर कांग करते हैं इस DC पर ही कांग करते हैं दोस्तों अब हम बात करते हैं इस CPU के अंदर और भी तो बहुत सारी चीजे होती है जिनका हम practically अध्यन करेंगे या समझने वाली बात इसके साथ हम लोग जोडेंगे यानि CPU जो होता है Central Processing Unit इसे हम कहते हैं computer का दिमाग यानि ये computer का क्या होता है दिमाग होता है इसके हम करते हैं CPU के कितने भाग में डिवाइड करेंगे हम तीन भाग अब ये तीन भाग कोन-कोन से हैं सबसे पहला भाग अच्छा भाग कोई काट के इससेदारी नहीं कीए नकसा जैसे बना वैसे इससेदारी नहीं कीए है इनके अलग-लग कारियों के आधार पर अलग-लग डिवाइड किये है पर्टिकुलर जो हमारा CPU है उसको हम जर्नली तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं सबसे पहले का नाम है ALU ILU नहीं है भाई, ALU है A का मतलब होता है यहाँ पर अर्थ-मैटिक-लोजिक और अगला वर्ड है यूनिट ALU को कहा जाता है अर्थ-मैटिक-लोजिक यूनिट अच्छा दूसरा पार्ट होता है इसी का लिख देता हूँ यहाँ पर जिससे हम कहते हैं CU, CU का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट तीसरा पार्ट होता है जो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डिटेल से पढ़ेंगे इसे कहा जाता है MU यानि मैमोरी यूनिट दोस्तों CPU के तीन भाग बनाए कारिय के अधार पर सबसे पहला हमने कहा यह लिख दोस्तों जो मदरबोर्ड था उसके उपर एनकोडर लगा होता है दिकोडर लगा होता है, मल्टिप्लेक्सर लगा होता है deep multiplexer लगा होता है half adder होते है full adder होते है priority with checker होते है मतलब बहुत सारे electronic components से मिलकर वो आपका motherboard बनता है अगर उस motherboard की हम बात कर रहे थे उसी पर कुछ इसा ऐसा होता है जिसे हम कहते है arithmetic logic unit उस motherboard में कुछ ऐसे chip लगी होती है ऐसे devices लगे होते है जिनका arithmetic और logical कार्ये होता है अब इस ALU को भी मैं कार्ये के अधार पर दो भागों में बाट लेता हूँ पहला कहता हूँ LU और दूसरा कहता हूँ AU चलिए सबसे पहले मैं बात करूँ AU की AU का हो गया मतलब arithmetic unit arithmetic unit की बात करें तो ये सारे के सारे जो काम करेगा वो किसके करेगा गणित के आप सभी लोगों को पता है कि गणित में प्लस माइनस गुना भाग और किसका कार्ये होता है प्रतिसत का कार्ये होता है तो ये सारे कार्ये arithmetic unit यानि AU के होते हैं इधर चलते हैं LU, LU को बोलते हैं logic unit, logic का मतलब हो गया क्या? तारकिक इकाई, logic unit का दूसरा नाम हो गया तारकिक काई, और तारकिक में क्या क्या काई यह होता है? यह सभी के सभी कारिये इस A, LU के हैं और यह जो कारिये हैं हमारे किसके हैं? तुलना के और यह किसके हैं? गणत के चलिए, दो बाते करते हैं, इस तुलना को कई बार ऐसे भी लिखा हुआ देते हैं, जिसे हम कहते हैं compare, दोस्तों बोड की तर देखना बात कर रहे हैं, CPU के पहले भाग का नाम था, ALU Arthematic Logic Unit, इसके भी मैंने दो भाग किये, पहला ALU, ये कौन से कारिय करता है, तारकी कारिय कर ये कंपेर करना, ALU का ही कारिय, लेकिन कौन सा है, लोजिकल कारिय है, AU Arthematic Unit गनित के काम करता है, जैसे प्लस माइनस गुना भागो, प्रतिस्तत निकालना, आगे देखो क्या लिखा है, CU यानि Control Unit, नाम से पता चल रहा है, इसे हम कहते हैं, नियंत्रण इकाय, यानि हर चीज को Control करने का काम अपना किसका होता है, इस CU यानि Control Unit का होता है, साथ की साथ कहें, ये किसे नियंत्रण करती है, Input, Output को भी एमेनेज करती है, CPU आपका कोन से कारिय को करेगा, उसे भी एमेनेज करती है, साथ की साथ इसे Computer का दिल कहा जाता है, अगर मैं कहूं कि Heart of Computer किसे कहते हैं, तो आप बताओंगे CU को, सबसे Important इसके बारे में जो प्रशन बनता है, ये पूछा जाता है, वो है, पहला वर्ड है Encoding, और दूसरा वर्ड है Decoding, यानि हमारे CPU के लिए Encoding और Decoding का कारिय जो करता है, उसे कहते हैं Control, Encoding, Decoding का मतलब क्या हुआ, हम जो Input करते हैं, वो Direct तो Computer समझता ही नहीं है, उसको Electronic Format में Change करके देने की जुम्यवारी होती है, हमारे Input Devices की, अब जो Data जाएगा CPU के पास, वो Direct Data पहुंचेगा, पता है किसके पास, इस Control Unit के पास, ये Control Unit उस Data को क्या करेगी, फिल्टर करेगी, उस Data को 01 में Change करेगी, और कहेगी, भई, Arthematic है, तो इसके पास चल जाए, EU के पास, अगर कुछ इसी से होने वाला, तो ये खुद कर देगा, वरना उसे संग्रहीत करने के लिए, हम लोग किसका इस्तमाल करेंगे, Memory Unit का, तो हम क क्या बताए, Memory Rate का यूज, स्ताई, या फिर कहें, स्ताई, क्या करने के लिए, क्या करने के लिए, स्टोरेज करने के लिए, हम Memory Unit का उप्योग करते हैं, दोस्तों, अभी हम लोगोंने बात की है, CPU के तीनों भागों की, हम एक CPU का पूरा डाइग्राम बनाएंगे, थोड़ी जुड़े होते हैं, उससे पहले हम एक इस Memory Unit के बारे में बात कर लेते हैं, Memory Unit के बारे में बात करने से पहले में बता दूँ, कि अगर आपके दिमाग में Memory आ रहा होगा, तो एक सब्द आपके मन में चला है, कौन सा सब्द चला होगा, किस और हम Pen Drive खरीद के लाते हैं, हम Memory Card खरीद के लाते हैं, उस Pen Drive Memory Card के बारे में हम बात करते हैं, तो कई बार 4 GB का आता है, फिर 8 GB का आता है, फिर 16 का आता है, फिर 32 का आता है, दोस्तों कई बार कहीं पर इंटर्विव होते हैं तो वहाँ पर इस परकार का प्रशन कुछ लेते हैं, कि आपको Computer का Knowledge है कि आप कहत होता है, तो दोस्तों उसका Reason में Discuss करता हूँ, साथ के साथ बताऊंगा GB, MB, KB क्या होते हैं, जो Memory Unit के portion होते हैं, चली छोटी सी बात करते हैं पहले, कि जो Pen Drive Memory Card हम 2 GB के बाद 4 GB का ही क्यों आता है, फिर 4 के बाद 8 का ही क्यों आता है, Computer में Binary Number 0 & 1 होते है, और वह 2 के Multiple में च मतलब 2 GB आएगा, फिर उसके बाद 2 की घाद 2 का मतलब कितना आएगा, 4 GB standard है, फिर 2 की घाद 3 मतलब कितना, 8 GB, अब कोई कहे सर मेरे पास तो Computer 6 GB RAM है, अरे भाई 6 GB की RAM नहीं आती है, सिंगल, जादा तर 6 GB की जहां पर आप बात करोगे, वहां पर 1 4 GB का लगा होगा, और दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा, आप हमें कमेंट करके बताए, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद